एक आयत्ताकार फ्रेम में पतली समानतर तारे और हर तार में मोटी अब आकस सबसे पहले आकलं यंत्रों में से एक है कई लोगों ने तो इसे आधुने कंप्यूटर के पूर्वज की संग्या भी दी है इकाई, दहाई, सैकड़ा जैसे अलग-अलग मात्रा प्रतेक तार को सौपे जाते और इस प्रकार संख्याओं की एक व्रिस्तरिच शंखला को केवल कुछ मोती द्वारा दर्शाया जा सकता सामान ने अंखगनित संचालन करने के लिए मोती को आसानी से नियंत्रत किया जाता अब आकस्वानिज्य संबंदी लेन देन और बहिखाता लिखने में उप्योगी था इसका उप्योग आज भी चीन के कई स्थानों में किया जाता है 1614 में स्कॉटिश गणितग्य जॉन नेपियर ने लोगैरतम के सिध्धान्तों को आपचारिक रूप दिया दो संख्याओं के गुननफल का लोगैरतम उन्ही दो संख्याओं के जोड के लोगैरतम के बराबर होता है लोगैरतम की इस सिध्धान्त ने एक गुनन की समस्या को एक जोड के समस्या में बदल दिया गुनन से जोड के इस रूपांतर ने मशीनी करण की संभावना को आसान बनाया यकायक दो दस अंग संख्याओं का गुनन उन्हीं दो संख्याओं के जोडने जितना सरल था वैज्यानिकों ने जल्द ही कठन गणनाओं के लिए इस नई प्रगती शील तकनीक को अपनाया अगले कुछ सो सालों में हमारे गणत और विज्यान की समझ काफी बढ़ी गणत और विज्यान में प्रगती ने हमें चटल समस्याओं को हल करने की शमता प्रदान की यह एक महान उन्नत युग का प्रारंब था 1623 में जर्मन खगोल वैज्यानिक और गणितग्य विलहम शिखाड ने कैलकुलेटिंग क्लॉक नामक उपकर्ण का प्रोटोटाइप तयार किया यह उपकर्ण छे अंकों की संख्याओं का जोड और घटाओ कर सकता था हला कि यह उपकर्ण कभी बनाया नहीं गया कागस पर इसका प्रोटोटाइप मौजूद था 1642 और 1644 के बीच फ्रांसीसी गणितग्य और दार्शने ब्लेस पासकल ने पासकलीन यह एरिथमेटिक मिशीन नामक यंत्र को रूपांकित और निर्मित किया यह मिशीन जोड और घटाओ कर सकती थी संख्याओं को डायलो द्वारा दर्श और नियंत्रित किया जाता एक तरह से पासकलीन पहली वेवसाइक मिशीन बनी अगर अबाकस को ना गिने तो 1671 और 1673 के बीच जर्मन गणितग्य और दार्शनिक गौट्फ्रीट फिलहल्म वॉन लिबिनिट्स ने स्टेप रेकनर नामक एक गणना यंत्र तयार किया स्टेप रेकनर पासकल के विचारों का विस्तार था और इस मिशीन ने बार-बार जोड और अंकों का स्थानांतरन कर गुणन किया अठारवी शतापती की और द्योगी क्रांती के साथ बार-बार किये जाने वाले कारियों को कुशलता पूर्वक करने की व्यापक आवशक्ता हुई इस चनौती को 1820 में फ्रांस के चाल्स जेविर थौमस ते कोलबार ने प्रभावी धंसे पूरा किया जब उन्होंने अरित्मोमीटर का निर्मान किया यह पहला व्यवसाइक गणना यंत्र था जिसका निर्मान ज्यादा तादाद में हुआ यह जोड, घटाव और गुणन कर सकता था लेकिन विभाजन के लिए उप भोगता के हस्तक शेप की आफशक्ता थी लीबनिट्स की तक्नीक पर अधारत एरित्मोमीटर बेहत लोगप्रिय हुआ आधुने कैलकुलेटर के क्रेडिट कार्ड के आकार से विपरीत यह काफी बड़ा था एक डेस्टॉप जितना बड़ा एरित्मोमीटर जैसे यंत्र 1820 के बाद भी लोगप्रिय बने रहे और संभावित व्यवसाइक उपयोग के लिए उनकी शमता को लोगों ने अच्छी तरह से समझा उन्नीसी शताबदी के दोरान निर्मित कई अन्य उपकरनों ने भी बार-बार किये जाने वाले कारियों को लगपक स्वचालत किया लेकिन इनमें से किसी भी यंत्र का उपयोग कम्प्यूटिंग में नहीं हुआ इनमें एक बड़ा अपवाद था चकवाड लूम इसका अवश्कार 1804 और 1805 के बीच एक फ्रांसी सी बुनकर जोजफ मारी चकवाड द्वारा किया गया इस कपड़े बुनने के करगे को पहला वास्तविक सूचना प्रसंसकरन यंत्र या Information Processing Device भी कहा जा सकता है यह करगा विबिन रंगों के थागों को कीच अलग-अलग तारों की श्रंखलाओं के द्वारा नए स्वरूप के कपड़े बुनता प्रचालक चित्रित पत्तों द्वारा तारों की कती को नियंत्रित करता जिससे बुनाई का स्वरूप बदला जा सके इसके अलावा करखा पत्ता वाचन यंत्र से लेस था शटल फेके जाने पर हर बार एक छित्रित पत्तों की गट्डी से एक नया पत्ता फिसल जाता इससे जटल बुनाई की प्रक्रिया अब स्वचालत हो गई करखा के बारे में असाधारन बात यह भी थी कि इसने रचनात्मक प्रक्रिया को एक परिश्रमी बुनाई के चरण से हटा कर एक पत्ता छिद्रन चरण में स्थानांत्रित किया एक बार पत्ते चिदृत और संकलित किये जाने के बाद रचनाफमक प्रक्रिया पूरी हो गई अब करगा स्वचालत रूप से नए स्वरूप के कपड़े बुनता इस प्रकार जकवाड करगा कपड़ों के विभिन स्वरूप के लिए चिदृत पत्तों की गड़ी द्वारा प्रोग्राम किया जाता जिनका इरादा आकलन यंत्रिकरण था उनके लिए जकवाड करगा महत्व पूर्ण सबक प्रदान करता है इस प्रकार किसी भी उपकरण को एक भाषा के निर्देशों द्वारा विभिन कारियों को करने के लिए निर्देश योग बनाया जा सकता है यह कहना गलत नहीं है कि जकवाड करगा में कम्प्यूटर से पहले प्रोग्रामिंग का आविशकार हुआ मशीन और प्रोग्राम के बीच करीबी संबंध कुछ 20 साल बात जाहिर हुए जब पहले कम्प्यूटर का आविशकार चाल्स बबाज ने किया चाल्स बबाज के आने से पहले कम्प्यूटर उस व्यक्ति को कहते थे जिसका काम संख्याओं को जोड़ना, घटाना और परिणाम तालिका में तरज करना था वास्तव में यह एक विशाल संख्या परियोजना ही थी जिसने चार्ल्स बबाज को कम्प्यूटर बनाने के लिए प्रेरित किया नपोलियन बॉनापाट ने 1790 में एक परियोजना शुरू की जब उन्होंने माप की पुरानी शाही प्रणाली को एक नई मेट्रिक प्रणाली में बदलने का आदेश दिया अगले तस वर्षों के लिए कई मानविय कम्प्यूटरों ने आवश्चक रूपांतरन के लिए तालिकाओं को पूरा किया हुई मशीनों के बारे में सोचा अगर रचनात्मक और मेहनती आवश्कारक, कॉटन जिन और स्टीम लोकोमोटिव जैसे मशीन इविक्सित कर सकते हैं तो गणना के लिए एक मशीन क्यों नहीं पबाज इंग्लेंड लोटे और ऐसी ही एक मशीन के निर्मान में जुट गए यह उनकी गनित की प्रतिवा थी जिसके कारण उन्होंने सारे पहलूओं को एक साथ देखा उन्होंने अपने पहले आवश्कार को डिफरेंस इंजिन का नाम दिया यह गुणन या विभाजन का उप्योग किये बिना सिर्फ बार-बार जोड कर पेचीदा गनना के समस्याओं को हल करने के सिधान्थ पर काम करती 1824 में उन्हें सरकारी वित्ती साहिता मिली और अगले आट वर्षों तक उन्होंने अपनी योजना पर काम किया 1832 तक उन्होंने अपनी तालिका बनाने वाली मिशीन का वर्किंग प्रोटोटाइप तयार किया लिकिन सरकारी वित्ती साहिता से मिले पैसे खत्म हो चुके थे मशीन का निर्मान अधूरा चोड़ने के विपरीत उन्होंने अपनी योजना को और आगे बढ़ाया और अनलेटिकल इंजिन नामक मशीन की संकलपना रखी यह मशीन जोड और घटाव के साथ-साथ गुनन और विबाजन जैसे जटिल गणना भी कर सकती अनलेटिकल इंजिन के मूल भूत थाग कंप्यूटर के पुरुजों से काफी मिलते हैं इसमें किसी भी आदुनिक कंप्यूटर की दो विशेशताएं एक सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट या CPU और मेमरी शामल है बबाज ने CPU को मिल और मेमरी को स्टोर का नाम दिया अनलेटिकल इंजिन को निर्देश देने के लिए रीडर नामक उपकर्ण उसके साथ जोड़ा गया प्रिंटर नामक उपकर्ण मशीन द्वारा उत्पन परिनामों को कागस पर अंकित करता अनलेटिकल इंजिन एक प्रिस्तावित मेकानिकल जेनरल पर्पिस कम्प्यूटर था मशीन के सभी हिस्सों को हाथो द्वारा बनाया जाना था हजारो भागो वाले मशीन के लिए यह एक बड़ी समस्या थी बबाज अपने किसी भी मशीन का निर्मान पूरा करने में सफल नहीं हुए उनके मुख इंजिनियर ने वेतन के अभाव और परियाप्त वित्य साहिता के बिना काम करने से इनकार कर दिया बबाज का नया आवश्कार पूरी तरह से सिर्फ कागस पर मौजूद था उन्होंने अपने मिशीन के बारे में विशाल काई नोट्स और स्केचिज रखे थे उनकी मिशीन अपने समय से एक शताबदी आगे थी उधारन के लिए स्टोर में 50 अंकों वाले 1000 संख्याओं को रखने के लिए परियाप्त जगत थी यह 1960 से पहले निर्मित किसी भी कंप्यूटर के स्टोरिज शमता से काफी ज्यादा थी अंग्रेजी सरकार ने चार्ल्स बबाज को और विक्ति सहायता देने से इंकार किया आखिरकार उनकी परियोजना बंद कर दी गई चार्ल्स बबाज के अनलेटिकल एंजिन के संकल्पना के एक शताबदी बाद 1940 में पहला मेकानिकल जेनरल परपस कंप्यूटर वास्तविक रूप से बनाया गया चार्ल्स बबाज को इसी लिए कई लोगों ने फादर अफ कंप्यूटर की संग्यां दी है इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स द्वारा जरूर बताएं